तो क्या है सच free mein MBBS करने का? क्या है सच जो आपको free mein MBBS करने को लोग कह रहे हैं और बहुत सारे यूट्यूब पे आप वीडियो देख रहे हैं, ऐसा मेडिकल कॉलेज जहाँ पे ज़ीरो पैसों में, कम फीस में आपका सिलेक्शन होगा, आपका पढ़ाई किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ जो है महज एक व्यू को गेन करने के लिए है, ये सच्चाई है। और मैं दावे के साथ कहना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने भी पढ़ाई की है, मैंने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से पढ़ाई की है, और ऐसा कोई भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नहीं है, चाहे वो AIIMS हो, मौलाना आज़ाद हो, लेडी हार्डिंग हो, कोई भी मेडिकल कॉलेज हो जहाँ पे free में जीरो फीस में आपको MBBS कराया जाए, ऐसा कोई भी नहीं हो सकता है। तो आपको कुछ ना कुछ पैसा देना पड़ेगा। हाँ, मैं ये सब मान सकता हूँ कि जो पैसा है वो थोड़ा कम देना पड़ सकता है, कभी ज़्यादा नहीं देना पड़ सकता है। अब मौलाना आज़ाद की मैं बात करूँ, जब मैं पास आउट हुआ था, मैं 2012, 13, 14 के बारे में बात करूँ, तो उस समय भी हॉस्टल का फ़ीस हुआ करता था, एग्ज़ामिनेशन फ़ीस हर साल होता था, और भी कुछ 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 फ़ीस हो जाते थे। तो ऑन एन एवरेज पूरे साल में अगर मैं पूरे को कैलकुलेट करूँ तो पाँच दो सात मतलब दस बारह हज़ार रुपये लग जाते थे। बट जो आप डाटा देखते हैं और जो यूट्यूब पे जो डाटा दिखाया जाता है, महज वो ऑफिशियल डाटा है, और वो ऑफिशियल डाटा आप जब प्रैक्टिकली कॉलेज में जाएंगे ना, उससे मैच कभी नहीं करेगा, ठीक है। तो ये इन सब चीज़ों को बिल्कुल दरकिनार करिए। मतलब कि देखिए, अगर आप मिडिल क्लास फैमिली के हैं तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाएंगे ना, तो वो ना के बराबर फीस लगती है। मतलब एक साल में अगर अब जैसे AIIMS, मौलाना आज़ाद, लेडी हार्डिंग में जाएंगे तो एक साल में करीब दस हज़ार रुपये, एक साल में दस हज़ार रुपये, तो आप मतलब अगर एक साल में मैं बारह हज़ार रुपये मानूँ तो एक, एक, एक महीने में दस हज़ार के आसपास फ़ीस लगेगा, जो ना के बराबर कंसिडर किया जाता है, ठीक है। आप किसी भी रिलेटिव से मांग लेंगे कि मुझे पचास हज़ार रुपये दे दो, मैं डॉक्टर बन के दे दूँगा, तो बहुत ही आसानी से दे देते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको पता होता है कि ये डॉक्टर बनने के बाद मुझे पाई पाई चुका देगा, या डॉक्टर बनने के बाद मेरे पैसे का कहीं पैसा जाएगा नहीं और मेरा पैसा वो रिफ़ंड कर देगा, है ना। तो एक और ऐसे भी हो जाता है कि चलो भाई, मैं इसके डॉक्टर बनाने के लिए मैंने बहुत सारा परिश्रम किया, पैसा दिया, तो लोग दे देते हैं। मैंने भी ऐसे किया था, ट्रस्ट मी, मैंने भी ऐसे किया था, मैंने अपने रिलेटिव वगैरह से पैसे ले लिए थे और मतलब अब लौटाने जाता हूँ तो लेते भी नहीं हैं, बहुत छोटा रकम होता है, क्या ही लेंगे वो लोग, है ना। तो और उनके बदले में आप सब डॉक्टर बन जाते हैं, तो आप free में उनका इलाज कर देते हैं या इलाज करवा देते हैं अपने सीनियर के द्वारा, तो हो जाता है। तो इन सब चीज़ों में मत पड़िए, free में कोई चीज़ नहीं होता बेटा, है ना। Free में कुछ भी नहीं होता है, सब पैसा होता है, है ना। लोग रेवोल्यूशन की बात करते हैं और आपसे पैसे लेते हैं, तो मतलब free में कुछ नहीं होता, ट्रस्ट में free में कुछ नहीं है। आपके पेरेंट्स काम करने जाते हैं, free में थोड़े ना जाते हैं। मैं काम करने जाता हूँ, मैं free में थोड़े ना काम करता हूँ। तो ऑब्वियस है, हर चीज़ पैसा है। इस सच्चाई को सबसे पहले मानना पड़ेगा आपको। 21 लाख से भी ज़्यादा एस्पिरेंट इस बार NEET 2023 देने जा रहे हैं, और आप कहीं ना कहीं डर गए हैं इस नंबर को देख के कि अरे यार अब क्या होगा, 21 लाख एस्पिरेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा, और इसके, इसके लिए आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। तो देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि चिंतित होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आंकड़ों से सिलेक्शन नहीं होता, आपको एक सीट से मतलब है और एक सीट पे आप फोकस करेंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप मल्टीपल जगह इसी में विचार करते रहेंगे कि पता नहीं होगा नहीं होगा क्या होगा, तो वाकई नहीं होगा। तो आपको एक सीट चाहिए, वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का चाहिए, उस एक सीट के लिए आप काम करिए, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। हमारी टीम दिन रात मिल के इस चैनल पे बेहतरीन सेशन लेके आ रही है, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दूसरा चीज़ कि देखिए, जैसे आपको मैं बता दूं कि चाहे सीट कितनी भी बढ़ जाए, मतलब कि चाहे नंबर ऑफ़ एस्पिरेंट जितने भी बढ़ जाएं, सीट भी कुछ ना कुछ स्टेट में बढ़ी हुई है, तो एट अ फाइनल थोड़ा बहुत असर करेगा आपके सिलेक्शन क्राइटेरिया पे, ज़्यादा कुछ नहीं करेगा, है ना, ज़्यादा कुछ नहीं करेगा। अगर आप 650 स्कोर कर लेते हो, अभी भी कर लेते हो, तो you are on the safe zone और आपका सिलेक्शन इस साल होकर ही रहेगा। तो इस 650 के लिए आपको पता ही है क्या करना पड़ेगा। इस 650 के लिए आपको मॉक टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। मैं इस चैनल पे मॉक टेस्ट कराता हूँ, केमिस्ट्री फिजिक्स के क्लासेस होती हैं, उस चैनल को देखिए, इस चैनल से सीखिए। दूसरा चीज़ कि आप अभी सिर्फ और सिर्फ एन सी ई आर टी पे स्टिक रहें। एन सी ई आर टी पे स्टिक रहेंगे तभी आप कुछ कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा। तो एन सी ई आर टी पे स्टिक रहना है, बार बार एन सी ई आर टी को रीड करना है। इस समय कोई भी बुक मल्टीपल रिसोर्सेज की तरफ मत जाइएगा, जो भी आपने पूरे साल में किया है उसको बार बार करिए, यही एक अच्छा तरीका है। दूसरा कि मेरे अनुसार जैसे मैं करता था कि एक दिन में एक ही सब्जेक्ट को रिवाइज़ करिए, मल्टीपल सब्जेक्ट को रिवाइज़ मत कीजिए। जैसे आज आपने तय किया है कि मुझे आज जो है फिज़िक्स पढ़ना है, तो सिर्फ आज पूरे दिन फिज़िक्स पढ़िए, कल केमिस्ट्री पढ़िए, फिर परसों बायो पढ़िए। ऐसा करेंगे तो एट द एंड आपको रियलाइज़ होगा कि चलो मैंने कुछ आज किया है, बेहतर किया है। ऐसे आपको करना है, मैं ऐसा करता था। दो से पाँच हमेशा फिक्स रखिए, दो से पाँच इज़ फॉर द टेस्ट. अगर जिस दिन टेस्ट नहीं दे रहे हैं उस दिन एनालिसिस करिए, दो से पाँच को मिस मत करिए, ताकि जब आप रियल में सात तारीख को एग्ज़ाम देने जाएं तो आपके शरीर में ऐसा कुछ घबराहट ना हो या बॉडी को ऐसा ना लगे, ब्रेन को ऐसा ना लगे कि पहली बार पेपर दे रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि उस दो से पाँच में एक्टिव रहा जाए, दो से पाँच में अलर्ट रहा जाए और बॉडी को अडाप्ट बना दिया जाए अभी से, ताकि वो अच्छा समझे और आपके दिमाग की गति बढ़ जाए। तो दो से पाँच बिल्कुल देना है। और इस बार संडे को दो से पाँच हमारा all India free mock test है, तो आप सब इनरोल करिएगा, कोड में डॉक्टर SK Singh लगा दीजिएगा, free में आप टेस्ट दे सकते हैं, ताकि आप अपने आप को आकलन कर सकते हैं कि आप कहाँ लाइक कर रहे हैं। बहुत ज़रूरी है, इससे डरना नहीं है।
अपने आप को आकलन करना बहुत ज़रूरी है और अपने आप को धीरे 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 पुश करते रहना है, धीरे धीरे इम्प्रूव करते रहना है और एट द एंड आप बहुत अच्छा करेंगे क्योंकि आपने मेहनत किया है, हमने मेहनत किया है, तो एट द एंड आप बहुत अच्छा करेंगे। Wish you all the very best और आप अच्छा करिए, बेहतर करिए। Thank you.